हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का फॉर आपके सक्सेस में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं जीके के top 2100 plus most important question answer का पार्ट 5 वीडियो, जिसमें हम लोग 100 क्वेश्चंस को देखेंगे। ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जैसे SSC, railway, PSC, NDA, TET, CTET, police exams आदि के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का PDF file download करना चाहते हैं तो PDF download करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, किस एक राज्य में सुइल नदी परियोजना स्थित है? तो देखिए, सुइल नदी परियोजना जो है यह हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो देखिए, मणिकरण विद्युत संयंत्र जो है यह भी हिमाचल प्रदेश राज्य में ही स्थित है, ठीक है। मणिकरण विद्युत संयंत्र कहाँ स्थित है? तो यह हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है? तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉयल टाइटल एक्ट 1876 के पारित होने के दौरान ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए, रॉयल टाइटल एक्ट 1876 के पारित होने के दौरान ब्रिटिश प्रधानमंत्री बेंजामिन डिजरायली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मृदा को कम सिंचाई की आवश्यकता होती है क्योंकि वह मृदा नमी को रोक रखती है? तो वह मृदा है काली मृदा। काली मृदा को कम सिंचाई की आवश्यकता होती है क्योंकि यह मृदा जो है काली मृदा नमी को रोके रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 405, हिंदी की महानतम साहित्यिक कृतियों में से एक महाकाव्य कामायनी का लेखक कौन है? तो कामायनी के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प है? तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प है कमल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 407, मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है? तो मीठे पानी की कल्पसर परियोजना जो है यह गुजरात राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, साइलेंट वैली या शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तो यह केरल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है? तो भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जो है यह दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को जोड़ती है, ठीक है। दिल्ली से मुंबई, मुंबई से चेन्नई और चेन्नई से कोलकाता को जोड़ती है भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 410, महात्मा गांधी की माता कौन थी? तो महात्मा गांधी की माता कौन थी? तो इनकी माता का नाम पुतलीबाई था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों में श्वसन होता है? तो स्तनधारियों में श्वसन फेफड़ों के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश के लिए वायुमंडल की कौन सी परत जिम्मेदार है? तो उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश के लिए जो है वायुमंडल की आयन मंडल परत जिम्मेदार है। अगला प्रश्न है, अधिकांश सरीसृपों में होता है? तो अधिकांश सरीसृपों में 3 कक्षीय हृदय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 414, मगरमच्छ का हृदय कितने कक्ष का होता है? तो देखिए मगरमच्छ का हृदय जो है 4 कक्ष का होता है। अगला प्रश्न है, सिरका का रासायनिक नाम क्या है? तो सिरका का रासायनिक नाम एसिटिक एसिड है। अगला प्रश्न है, पूर्वी द्वीप समूह का कौन सा द्वीप तीन देशों में विभाजित है? तो वह है बोर्नियो। ठीक है, बोर्नियो जो है यह 3 देशों में विभाजित है। अगला प्रश्न है, बोर्नियो द्वीप समूह जो है, यहाँ पर देखिए बोर्नियो द्वीप समूह जो है यह 3 देशों में विभाजित है। ठीक है, बोर्नियो द्वीप समूह 3 देशों में विभाजित है। अगला प्रश्न है, भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? तो भारत के एक जलप्रपात है चित्रकूट जलप्रपात। ठीक है, चित्रकूट जलप्रपात इसे नियाग्रा जलप्रपात के नाम से जाना जाता है। चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो यह छत्तीसगढ़ में है और यह किस नदी पर स्थित है? तो यह इंद्रावती नदी पर स्थित है। चित्रकूट जलप्रपात इंद्रावती नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियाग्रा जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो नियाग्रा जलप्रपात जो है यह संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की सीमा पर स्थित है। अगला प्रश्न है, नियाग्रा जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? तो नियाग्रा जलप्रपात सेंट लॉरेंस नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, संसार की सबसे लंबी नदी किस महाद्वीप में है? तो संसार की सबसे लंबी नदी है नील नदी। ठीक है, संसार की सबसे लंबी नदी है नील नदी, जिसकी लंबाई 6565 किलोमीटर है। यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 423, विश्व की सबसे चौड़ी नदी है? तो विश्व की सबसे चौड़ी नदी अमेजन नदी है। अमेजन नदी कहाँ बहती है? तो यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ECG का पूर्ण रूप है? तो ECG का पूर्ण रूप है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ठीक है, ECG का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मायोपिया किस अंग का दोष है? तो मायोपिया जो है यह आंख का दोष है। ठीक है, आंख का रोग है। अगला प्रश्न है, साधारण बैरोमीटर में कौन सा द्रव प्रयोग होता है? तो साधारण बैरोमीटर में पारा प्रयोग होता है, पारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 426, क्वेश्चन नंबर 427 है, बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो बैरोमीटर का प्रयोग वायु दाब मापने में किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा कहलाती है? तो भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा 82.5 डिग्री पूर्वी जो है यह भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च है एक क्या है? यह पॉलीसेकेराइड है। ठीक है, स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल का विभाजन किस वर्ष किया गया था? तो बंगाल का विभाजन वर्ष 1905 ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए बंगाल का विभाजन जब 1905 में हुआ था उस समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कर्जन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया? बंगाल विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय में, और इसका विभाजन जो है लॉर्ड हार्डिंग ने रद्द कर दिया था 1911 ईस्वी में। ठीक है, बंगाल विभाजन को वर्ष 1911 ईस्वी में लॉर्ड हार्डिंग ने रद्द कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन का छिद्र का कारण है? तो ओजोन का छिद्र का कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गैस की गंध सड़े हुए अंडे की गंध की समान होती है? तो वह है हाइड्रोजन सल्फाइड। हाइड्रोजन सल्फाइड जिसका सूत्र है, रासायनिक सूत्र H2S, इसकी जो गंध है वह सड़े हुए अंडे की गंध की समान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 435, 1872 में भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या कहाँ की गई थी? तो देखिए 1872 ईस्वी में लॉर्ड मेयो की हत्या जो है पोर्ट ब्लेयर में कर दी गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना वर्ष 1921 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 437, नीलगिरी पर्वतमाला किस राज्य में स्थित है? तो नीलगिरी पर्वतमाला यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई थी? तो दिल्ली में विधानसभा की स्थापना 69वां संविधान संशोधन अधिनियम 1991 के तहत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के हौज खास क्षेत्र में चोर मीनार किसने बनवाई थी? तो दिल्ली के हौज खास क्षेत्र में एक चोर मीनार है, इस चोर मीनार को जो है अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समय वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना? तो वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत जो है स्वदेशी आंदोलन के समय बना था। 1905 से 1911 की अवधि तक जो है स्वदेशी आंदोलन चला था और इसी समय वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 441, भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी GST, goods and services tax कब लागू हुआ? तो देखिए भारत में जीएसटी जो है 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा भारत में वस्तु एवं सेवा कर को लागू किया गया? तो भारत में वस्तु एवं सेवा कर को 101वां संविधान संशोधन अधिनियम 2017 के द्वारा लागू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने वस्तु एवं सेवा कर सबसे पहले लागू किया था? तो विश्व में सबसे पहले वस्तु एवं सेवा कर जो है फ्रांस ने लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर का मस्तिष्क सीपीयू को कहा जाता है। सीपीयू को। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है central processing unit. Next question है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? तो चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण सूर्योदय और सूर्यास्त में लगभग कितने मिनट की देरी हो सकती है? तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण सूर्योदय और सूर्यास्त में लगभग 2 मिनट की देरी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 447, भारत की पहली फीचर फिल्म राजा हरिश्चंद्र की सार्वजनिक स्क्रीनिंग कब की गई थी? तो देखिए भारत की पहली फीचर फिल्म थी राजा हरिश्चंद्र। ठीक है, तो राजा हरिश्चंद्र की सार्वजनिक स्क्रीनिंग जो है जो रिलीज हुई थी यह मूवी, यह हुई थी 21 अप्रैल 1913 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम वर्ष 1972 ईस्वी में लागू किया गया था। अगला प्रश्न है, फेसबुक के संस्थापक कौन है? तो फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग हैं। मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक की स्थापना कब की थी? 2004 में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 451, अढ़ाई दिन का झोपड़ा किस राज्य में स्थित है? तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा यह राजस्थान राज्य में स्थित है, अजमेर में। अगला प्रश्न है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो देखिए अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है एक मस्जिद है और इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया था? तो महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 455, क्वेश्चन नंबर 456 है, गांधी जी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? तो देखिए गांधी जी ने जो है सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया था, लेकिन क्वेश्चन में है यहाँ पर कि भारत में सर्वप्रथम कहाँ किया था। भारत में गांधी जी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह का कहाँ प्रयोग किया था? तो चंपारण में किया था। ठीक है, चंपारण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है Jim Corbett National Park. Next question है question number 458, Jim Corbett National Park किस राज्य में स्थित है? तो Jim Corbett National Park Uttarakhand राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस के पिघलने के दौरान इसका तापमान परिवर्तित नहीं होता है। ठीक है, ठोस के पिघलने के दौरान इसका तापमान में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। अगला प्रश्न है, भाखड़ा नांगल बांध कब बना? तो भाखड़ा नांगल बांध वर्ष 1963 ईस्वी में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड राज्य में स्थित है, उत्तराखंड के चमोली जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 462, योसंग त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो योसंग त्योहार यह मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलपाईगुड़ी किस नदी के किनारे स्थित है? तो जलपाईगुड़ी जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, यह तीस्ता नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, झूलता मीनार जिसे सीदी बशीर मस्जिद भी कहते हैं स्थित है। तो झूलता मीनार जो है यह अहमदाबाद में स्थित है, गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है झूलता मीनार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 465, जब एक गतिशील पिंड की गति दोगुनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? तो देखिए, जब कोई एक गतिशील पिंड की गति दोगुनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा भी जो है, उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है। ठीक है, उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो जनसंख्या की दृष्टि से और क्षेत्रफल की दृष्टि से दोनों ही है ना, एशिया जो है, एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है। ठीक है, जनसंख्या की दृष्टि से और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 467, जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो जय हिंद का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस भारतीय नेता के स्मृति में उनके जन्मदिन पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को जो मनाया जाता है राष्ट्रीय एकता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 470, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा कब पारित हुआ था? तो मनरेगा जो है वर्ष 2005 में पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1024 किलोबाइट बराबर होता है। तो 1024 किलोबाइट बराबर 1 मेगाबाइट होता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान यानी नेशनल न्यूट्रिशन ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय पोषण संस्थान हैदराबाद में स्थित है। अगला प्रश्न है, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। और गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो देखिए, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा जो है मेघना के नाम से जानी जाती है। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध किस नदी पर बना है? तो टिहरी बांध भागीरथी और भिलंगना नदी के संगम पर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 476, टिहरी बांध किस राज्य में स्थित है? तो टिहरी बांध जो है यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, ज्योतिराव फुले के द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो सत्यशोधक समाज के संस्थापक हैं ज्योतिराव फुले और सत्यशोधक समाज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1873 ईस्वी में की गई थी। अगला प्रश्न है, HTTP का पूरा नाम क्या है? तो HTTP का पूरा नाम हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है। अगला प्रश्न है, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? तो यह कथन है, यह नारा है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। अगला प्रश्न है, किस वर्ष में मुस्लिम लीग ने एक प्रथम राष्ट्र का संकल्प स्वीकार किया था? तो 1940 ईस्वी में जो है मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प या पाकिस्तान प्रस्ताव जो है स्वीकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 481, Dulhasti power station किस नदी पर स्थित है?
तो दुलहस्ती पावर स्टेशन चिनाब नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, पौधों को सबसे अधिक पानी की किस मिट्टी में मिलता है? तो पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? दोमट मिट्टी में मिलता है। सैंडी सोइल में जो है पौधों को सबसे अधिक पानी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? तो कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव वर्ष 1942 में पारित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 484, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा जो है भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है। वह 8 राज्य कौन कौन हैं? तो वह मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। तो इन्हीं 8 राज्यों से जो है भारत में कर्क रेखा गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ किस राज्य में कहाँ स्थित है? तो धूपगढ़ जो है यह मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है और यह महादेव पहाड़ियों में स्थित है। महादेव पहाड़ियाँ में स्थित है धूपगढ़ चोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 486, अंध महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो अंध महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार विश्व में सबसे पहले किस देश में हुआ था? तो कागज का आविष्कार विश्व में सबसे पहले चीन देश में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के बड़े राज्य हैं। तो क्षेत्रफल के क्रम में भारत के बड़े राज्य हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। ठीक है, यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, पहले नंबर पर है। दूसरा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश और तीसरा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 489, हल्दी घाटी के युद्ध में किस सम्राट की सेना ने महाराणा प्रताप से युद्ध किया था? हल्दी घाटी का युद्ध, यह युद्ध हुआ था 1576 ईस्वी में। यह युद्ध जो है महाराणा प्रताप की सेना और अकबर की सेना के बीच लड़ा गया था। ठीक है, तो हल्दी घाटी का युद्ध अकबर की सेना और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माथेरान नामक हिल स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो माथेरान नामक हिल स्टेशन जो है यह महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम जनगणना कब हुई? तो भारत में प्रथम जनगणना वर्ष 1872 ईस्वी में हुई थी, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 492, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 ईस्वी में किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुई? तो देखिए भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? 1872 ईस्वी में हुई थी। ठीक है, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। और भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत वर्ष 1881 ईस्वी में शुरू हुई, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में? लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो हीराकुंड बांध यह महानदी पर बनाया गया है।
हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो यह ओडिशा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 495, परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया था? तो परमाणु संरचना का मॉडल वोहर तथा रदरफोर्ड ने विकसित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो शुद्ध जल का पीएच मान 7 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 497, तापमान को किसी विशिष्ट डिग्री में व्यवस्थित करने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण कहलाता है। तो वह कहलाता है थर्मोस्टेट। तापमान को किसी विशिष्ट डिग्री में व्यवस्थित करने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण क्या कहलाता है? थर्मोस्टेट कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के नाखून बने होते हैं। तो मनुष्य के नाखून केरेटिन के बने होते हैं, केरेटिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से हाइड्रोकार्बन एलपीजी के मुख्य घटक हैं? तो एलपीजी का मुख्य घटक है प्रोपेन और ब्यूटेन। ठीक है, एलपीजी का मुख्य घटक प्रोपेन और ब्यूटेन है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, sea of tranquillity, sea of tranquillity कहाँ पर है? तो देखिए सी ऑफ ट्रांक्विलिटी जो है यह चंद्रमा पर स्थित है।